हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज हम कर रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास की ईवीएस का थर्टीन चैप्टर कानाबाती कुर्र। तो इसका कुछ पोर्शन हमने पढ़ लिया है और अब करेंगे उससे आगे का पोर्शन। देखो, किसके अंडे किसके बच्चे। तो यहाँ हम जानेंगे कौन ऐसे जीव जंतु हैं जो अंडे देते हैं और कौन से ऐसे हैं जो बच्चे पैदा करते हैं। तो पढ़ते हैं। गर्मियों के दिन थे। विजय ने देखा कि एक गौरैया तिनके चुनकर लाती और उन्हें कमरे के रोशनदान में इकट्ठे रखती। तो देख रहा है गर्मी के मौसम में तुम भी देखते हो बहुत सारे चिड़िया है, गौरैया है, ये सब आके ना और अपना घोंसला बनाती हैं। तो वो वहाँ पे घोंसला बनाने की तैयारी कर रही थी। वो उसने माँ से पूछा तो उन्होंने बताया, लगता है गौरैया अपना घोंसला बना रही है, यह इस घोंसले में अंडे देगी और कुछ दिन बाद इन अंडों से बच्चे निकलेंगे। देखो यहाँ पे घोंसला बनाया हुआ है और उसमें अंडे रखे हैं ना, तो वो बता रहा है कि अंडे देगी थोड़े दिनों के बाद और उसमें से फिर बाद में बच्चे निकलेंगे। विजय बहुत उत्सुक था। कुछ समय बाद गौरैया ने तीन अंडे दिए। उसने घोंसला बना लिया, उसके बाद उसने अंडे दिए। विजय उसे उन्हें देखकर बहुत खुश हुआ। किसको देखकर? अंडों को देखकर। वह उन्हें रोजाना देखता। कुछ दिनों बाद घोंसले से ची ची की आवाज़ आने लगी। कि ची ची की आवाज़ कैसे क्यों आई थी? अंडे कर रहे थे क्या? नहीं। विजय ने देखा कि अंडों में से छोटे छोटे चूजे निकल आए थे। छोटे छोटे बच्चे उनके चिड़िया के पैदा हो गए थे, वो आवाज़ कर रहे थे। ठीक है, अब आगे है, पता करो और लिखो कौन से जीव जंतु अंडे देते हैं। किन्हीं पांच जीव जंतुओं के नाम लिखो जिनके अंडे तुमने देखे हैं। पहले तो ये बताना है कि कौन से अंडे देते हैं और फिर पांच ऐसे जंतुओं के नाम लिखने हैं जो तुमने देखे हों। जिन जीव जंतुओं के कान बाहर दिखाई नहीं देते वो पक्षी, और जिनके शरीर पर बाल नहीं होते वो सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो अंडे देते हैं। समझ में आ गया? जिनके शरीर पर बाल नहीं होते और जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते वो अंडे देते हैं। जैसे चिड़िया, मोरनी, मुर्गी, कोयल, छिपकली आदि, ये सब अंडे देते हैं। ठीक है, अब आगे है, कौन से जीव जंतु बच्चे पैदा करते हैं। अभी तक तो हमने ये बताया था कि कौन से जंतु अंडे देते हैं, अब ये बताना है कि कौन से जीव जंतु बच्चे पैदा करते हैं। किन्हीं पांच जीव जंतुओं के नाम लिखो जो बच्चा पैदा करते हैं और जिनके बच्चे तुमने देखे हैं वो वाले तुम्हें यहाँ पे नाम लिखने हैं। तो सबसे पहले तो ये बताएंगे कि कौन से जंतु ऐसे होते हैं जो बच्चे पैदा करते हैं। तो जिनके कान दिखाई देते हैं और शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चा पैदा करते हैं। यानी कि जिनके शरीर पर बाल हैं, जिनके कान हमें दिखाई देते हैं, हम देख सकते हैं, वो बच्चे पैदा करते हैं। और जिनके शरीर पर बाल नहीं हैं और जिनके कान भी हम नहीं देख सकते, हमें दिखाई नहीं देते, वो अंडे देते हैं। दोनों में अंतर भी आ सकता है और ये अंतर तुम्हारे अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल कि जो हमने जिनके बच्चे देखे हैं, जो बच्चे पैदा करते हैं उन जंतुओं को। तो यहाँ पे जैसे गाय, गाय का बछड़ा होता है ना, भैंस, बकरी, कुत्ता, बिल्ली, लगभग इनके सब के हमने बच्चे देखे होते हैं सभी ने। तो मैंने ये लिख दी है, तुमने किसी और का देखा हो तो बेटा वो भी लिख सकते हो, ठीक है। अब आगे है देखो, छांटो और लिखो। पाठ में जिन जीव जंतुओं का नाम तुमने पढ़े हैं, बहुत सारे आए हैं ना, उनमें से अंडे देने वाले जीव जंतुओं के नाम हरे बॉक्स में यहाँ पे लिखोगे अंडे देने वाले, और बच्चे पैदा करने वाले जीव जंतुओं के नाम लाल बॉक्स में, यहाँ बच्चा पैदा करने वाले और यहाँ पे अंडे देने वाले जंतुओं के नाम लिखने। कुछ तो मैंने यहाँ पे भी लिख दिए हैं, है ना, और कुछ तुम पाठ में से पीछे से देखना, वहाँ पे लिखना। यहाँ पे, यहाँ पर कौन सा लिखना है, बच्चे पैदा करने वाले, और यहाँ पे जो अंडे देते हैं। समझ में आ गया। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं, शरीर पे बाल होते हैं, वे बच्चा पैदा करते हैं। ये अब इसने इतना पूरा पाठ पढ़ाया है, उसका मूल निष्कर्ष निकाल के यहाँ पे बता दिया है। और जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते, उनके शरीर पर बाल नहीं होते, वैसे एनिमल्स जितने भी हैं वो सभी जीव जंतु अंडे देते हैं, ठीक है। अब है पता करो और लिखो। किसी एक ऐसे जानवर के बारे में पता करो जिसे तुमने या तुम्हारे पड़ोस में किसी ने पाल रखा और उसका नाम लिखो। तो जो भी तुम्हारे आसपास हो या तुम्हारे घर में पाल रखा हो तुम उसका नाम लिख देना। मैंने तो यहाँ पे लिखा है कुत्ता और उसका नाम है शेरू। भूख लगने पर क्या करता है, क्या खाता है, तो भौंकने लगता है कुत्ता और रोटी खाता है। कब सोता है, रात को सोता है, परंतु वो थोड़ी सी आहट से ही तुरंत उठ जाता है। श्वान निद्रा बकोधानम, मतलब कुत्ते जैसी नींद, उसकी नींद थोड़ी सी आवाज़ से ही खुल जाती है। जब उसे गुस्सा आता है तो क्या करता है, भौं भौं भौंकने लग जाता है। उसकी देखभाल कौन करता है, परिवार के सभी सदस्य करते हैं। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे हम सभी। अगर कोई एक बच्चा करता है तो वो अकेला भी लिख सकता है यहाँ पे। क्या उसने उसके कान बाहर दिखाई देते हैं, और यदि हाँ तो उनका आकार कैसा है। कुत्ते के कान दिखाई देते हैं? बिल्कुल दिखाई देते हैं, उनका आकार पत्ते जैसा है।
उसके शरीर पर बाल है या पंख? बालों या पंखों का रंग कैसा है? तो कुत्ते के शरीर पर क्या होते हैं, बाल होते हैं या पंख? उनके शरीर पर बाल होते हैं, पंख नहीं होते। और कैसे रंग के होते हैं? काला भी हो सकता है कुत्ता, भूरा भी हो सकता है, दो रंग का भी हो सकता है। तो यहाँ मैंने लिखा है काला। वह अंडे देता है या बच्चे पैदा करता है? तो कुत्ता हमेशा ही बच्चे पैदा करता है, अंडे नहीं देता है। ये मैंने कुत्ते के बारे में लिखी है। अगर आपके घर में बिल्ली पाल रखी हो तो ये सारी चीज़ें बिल्ली के बारे में लिखोगे। ये नहीं कि यहाँ तो बिल्ली लिख दो और फिर लिख दो भौं भौं करता है बिल्ली, म्याऊं म्याऊं करती है, भौं भौं नहीं करती। ऐसे ही उसके अलग रहन सहन, अलग खान पान है, वो लिखना है तुम्हें, ठीक है। अब आगे कह रहा है ऐसा करो, नीचे कुछ जीव जंतुओं की खाल दिखाई गई है। देखो यहाँ पे ये सब की खाल दिखा रखी है, इसे पहचानो और दी गई तालिका में इसे छांटकर उस जीव जंतु का नाम लिखो। तो ये ये देखो यहाँ पे दे रखी है जीव जंतुओं की खाल। तो ये शुरू की खाल किसकी है, कैसी होती है, ये किसकी है, ऐसी खाल किसकी होती है बोलो? बाघ की होती है। और ये जेब्रा, ये किसकी है भाई, ऐसी किसकी होती है? सांप। और ये ये जिराफ की है। और यहाँ पे ये तेंदुए की खाल है। तो हमने सब की खाल के नीचे लिख दिया। और ये छांटे कहाँ से हैं, इसी में से छांटे हैं हमने, ये आगे पीछे करके लिखे हुए थे तो यहाँ हमने क्रम से लिख दिया इनको, ठीक है। इन जानवरों को देखो और तालिका पूरी करो। तो देखो पहले तीन जानवरों को देखते हैं हम, क्या है ये पिक्चर किसकी है, काला तीतर की है और ये हरियाणा का राज्य पक्षी है। ये क्या है, काला हिरन, ये हरियाणा का राज्य पशु है। काला तीतर राज्य पक्षी है और काला हिरण हरियाणा का राज्य पशु है। इसी तरह ये क्या है, बाघ, बाघ हमारा राष्ट्रीय, पूरे राष्ट्र का पशु है। और मोर ये राष्ट्रीय पक्षी है। तो ये दोनों तो राष्ट्रीय पूरे देश के हैं पक्षी, पशु पक्षी, और ये दोनों हैं हमारे राज्य हरियाणा के पशु पक्षी, ठीक है। तो यहाँ तालिका में हमें लिखना है जानवर का नाम, पहले इसी का लिखते हैं, काला तीतर। कहाँ रहता है? खेतों में। खाता क्या है? कीड़े मकोड़े। कान बाहर दिखाई देते हैं या नहीं? नहीं दिखाई देते। अंडे देता है या बच्चे पैदा करता है? अंडे देता है भाई। और शरीर पर बाल हैं या नहीं? नहीं है। कान जिसके बाहर दिखाई नहीं देते उसके शरीर पर बाल भी नहीं होंगे, ये ध्यान रखना है तुम्हें।
काला हिरण कहाँ मिलेगा? जंगल में मिलेगा। और क्या खाता है वो? घास। हिरण तो घास ही खाता है ना। इसके कान दिखाई देते हैं बाहर? बिल्कुल दिखाई देते हैं। और अंडे देता है या बच्चे? बच्चे देता है। और इसके शरीर पर बाल भी होते हैं। बच्चे पैदा करने वाले जो जीव होते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं। बाघ कहाँ मिलेगा? हमें जंगल में मिलेगा। मांस खाता है वो, है ना। और उसके कान दिखाई देते हैं बाघ के बाहर पे दिखाई देते हैं। हाँ, बच्चे पैदा करता है और शरीर पर बाल होते हैं। इसी तरह अब आगे आ गया है मोर। मोर कहाँ रहता है? खेतों में या घर के बहुत खुला हो तो वहाँ भी हो सकते हैं। खाता क्या है? कीड़े मकोड़े या फिर दाना चुगता है। और कान बाहर दिखाई देते हैं? नहीं। और अंडे देता है या बच्चे पैदा करता है? मोर के अंडे होते हैं। मोर नहीं देता, मोरनी देती है भाई, ठीक है। और शरीर पर बाल नहीं होते। तो इस तालिका से भी हमें क्या पता चला? देखो जो दोनों जानवर हैं जिनके शरीर पर बाल हैं वही बच्चे पैदा कर रहे हैं और उन्हीं के कान हमें बाहर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जो दो पक्षी हैं, मोर और काला तीतर पक्षी हैं ना ये, तो इन पक्षियों के क्या है, इनके बाल भी नहीं हैं और ये बच्चे भी पैदा नहीं करते, ये सिर्फ अंडे देते हैं। आ गया समझ में?
इसी के साथ अपनी इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और आगे का पोर्शन हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही साथ हमारा दूसरा चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। Thank you.